Hello friends, Reshma multi channel में आपका स्वागत है। आज हम अचार बनाएँगे। तो यहाँ हमने पाँच केजी का ये कटहल लिया हुआ है। इसे दो पार्ट में हम काट लेंगे इस तरीके से। और ये ऐसे ही कच्चा कटहल होना चाहिए, आप देख सकते हैं। और जिससे हम काटेंगे उस पर थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे ताकि ये चिपकेगा नहीं। इसमें जो होता है कटहल का दूध वो चिपक जाता है, बहुत चिपचिपा होता है। और हाथ में भी थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे। आप कोई भी ऑयल लगा सकते हैं। यहाँ हमने सरसों तेल का यूज़ किया है। और जिस बर्तन में उसे रखेंगे उस बर्तन को भी ग्रीस कर लेंगे तेल से। और छोटे-छोटे पीसों में ये देख रहे हैं आप, राउंड शेप में हमने इस कटहल को काट लिया है। अब इसके हम छिलके उतार लेते हैं। इसलिए छिलके उतर जाते हैं आराम से। देखिए इस तरीके से हम इसका छिलका उतार लेंगे। आप कटहल को किसी भी शेप में काट सकते हैं, या फिर लंबा या फिर ऐसे सर्कल शेप में। तो हमने सर्कल शेप में ही काटा है क्योंकि आसानी से इसके छिलके उतर जाते हैं। आपको जैसे इजी लगे आप उस तरीके से उस कटहल को काट के उसके छिलके उतार लीजिएगा। तो इन्हें हम दो टुकड़ों में काट लेते हैं इस तरीके से। ये देखिए आधा हमने कर दिया। अब इसके बीच से भी हम पतला कर लेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है, नहीं तो सूख नहीं पाएगा और अचार अच्छे नहीं बनेंगे। तो हम इस तरीके से बीच में से भी इनको पतला कर लेंगे और छोटे-छोटे पीस में हम इन्हें काट लेंगे।
अब कटहल को छोटे-छोटे टुकड़े में हम काट लेंगे। तो इस तरीके से जहाँ से बीज है वहीं से हम कट लगाएँगे। इस तरीके से बहुत ज़्यादा मोटा और बहुत ज़्यादा पतला नहीं होता है, परफेक्ट होता है अचार के लिए, क्योंकि हम इसे धूप में डालेंगे तो थोड़ा सा ये सूखेगा, उसके बाद जब हम अचार डालेंगे तो भी ये गलेगा। तो इसी तरीके का इसका पीस होना चाहिए। तो सारे पीस को हम फटाफट से काट लेते हैं।
सारे कटहल को काट के हमने धूप में डाल दिया है। सात आठ घंटे के लिए इसी तरह धूप में छोड़ देंगे ताकि जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए। कटहल अब सूख चुका है तो इन्हें एक बर्तन में हम उठा लेंगे। अब हम अचार मसाला बना लेते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमने यहाँ साबुत धनिया को लिया हुआ है, तो इसे हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। गर्म होने तक ही बस भूनना है। तो ये देखिए इसे उतार लेंगे। ये हमने सौंफ को लिया है तो इसे भी हम हल्का भून लेते हैं। सौंधा सा खुशबू आएगा तो इसे भी उतार लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। ये है मंगरेल, जिसे कलौंजी मसाला भी बोला जाता है। तो इन्हें भी हम हल्का ही रोस्ट करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, नहीं तो इसका अचार में टेस्ट तीखापन जैसा लगेगा। तो बस इसे हल्का गर्म करेंगे, उतार लेंगे। और ये अजवाइन है, इसे भी हम हल्का सा भून लेते हैं। ये देखिए बहुत हल्का सा भूनना है, कलर भी इसका नहीं चेंज करना है, बस हल्का सा गर्म करना है और इसे भी उतार लेना है।
ये सरसों दाने से बहुत ही छोटा होता है और रेड कलर का देखने में होता है। इसका नाम घोड़ाइल है, इसे हम लोग कहते हैं। ये भी अचार मसाला है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है अचार में, अक्सर इसे डाला जाता है और डालना भी चाहिए। तो ये घोड़ाइल है, इजली हर दुकान पे आपको मिल जाएगा और इसे हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे और उतार लेंगे। ये जीरा है, जीरा थोड़ा ज़्यादा अचार में डालेंगे तो इसे भी थोड़ा सा हम भून लेंगे। जीरा जब अपने साइज़ से थोड़ा सा बड़ा हो जाए और थोड़ा सा कलर इसका चेंज हो जाए तब इसे हम उतार लेंगे। तो थोड़ा सा इसे हम रोस्ट कर लेते हैं। ये मेथी दाना है। मेथी दाना जब भी आप डालें अचार में, बहुत ज़्यादा ना डालें, उससे अचार का जो टेस्ट है वो कड़वा आता है। तो हम इसका आधा ही यूज़ करेंगे अचार में, तो थोड़ा सा इसे भी हम भून लेते हैं। हमने यहाँ पे सारे मसाले को भून के तैयार कर लिया। ये कलौंजी मसाला, धनिया है और ये अजवाइन है, ये ज़ीरा, मेथी दाना और सरसों की तरह जो दिखता है ये घोड़ाइल, सौंफ। तो यहाँ सारे अचार मसाले रेडी हैं। इसी तरीके के अचार मसाले होते हैं और हम इसमें कच्चा सरसों भी डालेंगे। हमने सुखाए हुए कटहल को ले लिया है और थोड़ा सा हमने आम के पीस को भी लिया है। तो सबसे पहले हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे। तो ये हम हल्दी पाउडर डाल देते हैं इसमें। अब इसमें नमक डालेंगे। नमक ज़्यादा ही रखना है, नहीं तो अचार ख़राब हो जाएंगे। तो खूब सारा नमक इसमें हम ऐड कर देते हैं। ये है कच्चा पिसा हुआ सरसों, हमने इसे रोस्ट नहीं किया हुआ है, ऐसे ही हमने पीसा है। तो इसे भी हम अचार में डाल देंगे। तो हम लोग अचार में कच्चा ही सरसों डालते हैं, अचार ख़राब भी नहीं होता, बहुत टेस्टी लगता है। और यहाँ पे हम अचार मसाला को ऐड कर रहे हैं, जिसे हमने भून लिया था। कई मसाले को मिला के अचार मसाला बनता है, जिसे हमने दिखाया था। तो इसे हम डाल देंगे। और अब हम ये कुटा हुआ लाल मिर्च डाल रहे हैं। आप लाल मिर्च पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ कुटे हुए लाल मिर्च को डाल रहे हैं, जिसे चिली फ्लेक्स भी बोला जाता है। तो इसे हमने डाल दिया है। अब हम इसमें सरसों तेल का यूज़ करेंगे। तो ये मस्टर्ड ऑयल है, यानी सरसों का तेल। तो ये कच्ची घानी है, सरसों के तेल से ही अचार बनता है। तो हमने यहाँ सरसों का तेल डाल दिया है। अचार में मस्टर्ड ऑयल को हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे, एक ही बार बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। जैसे जैसे हमें आवश्यकता होगी उस अकॉर्डिंग हम इसमें ऑयल को ऐड करते जाएंगे। तो थोड़ा सा ऑयल हम और डाल देते हैं इसमें।
अचार में हमने सारे मसाले को अच्छे से मिक्स कर लिया है। इन्हें अब हम स्टोर करके रखेंगे। तो सबसे पहले इस अचार को स्टोर करके रखने के लिए इस तरीके का हम प्लास्टिक का कोई डिब्बा ले लेंगे या फिर आप शीशे का कोई कंटेनर ले लीजिए या फिर इस अचार को आप मटके में भी रख सकते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा ध्यान रखने वाली बातें हैं कि जिस भी बर्तन में आप अचार को स्टोर करके रखेंगे वो बिल्कुल साफ़ सुथरा होना चाहिए और सूखा हुआ होना चाहिए। तो हमने ये प्लास्टिक का एक डिब्बा लिया हुआ है, इसमें हमने अचार को स्टोर कर दिया है। इस तरीके से देखिए हमारा अचार बहुत ही अच्छा बना हुआ है।
जिस तरीके से हमने ये कटहल के अचार को बनाया है, इस तरीके से आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। कटहल में थोड़ा सा ये आम के जो पीस हैं उसे ज़रूर डालिएगा, इससे इसका टेस्ट खट्टा मीठा बहुत ही अच्छा आता है। आई होप कि आपको पसंद आएगा। अब हम इस पर ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन भी लगाते टाइम ध्यान देना है कि इसे टाइट रखना है बिल्कुल, ताकि हवा पास ना हो। अगर एयर पास नहीं होगा तो अचार हमारा ख़राब नहीं होगा, ज़्यादा दिन तक सेफ़ रहेगा। अब इसे हम रखेंगे तो इसे हम रखने के लिए सबसे पहले हम इस चीज़ का ध्यान रखेंगे कि इसे हम नमी वाले जगह पे नहीं रखेंगे। अगर नमी वाले स्थान पे आप रखते हैं तो अचार हमारा बहुत जल्द ख़राब हो जाएगा। तो हम इसे सूखे जगह पे रखेंगे और बीच-बीच में इसे धूप दिखाते रहेंगे।
अचार जब अच्छे से गल जाए तो एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जब भी आपको अचार खाने का मन करे तो जिस भी चीज़ से आप निकालें वो बिल्कुल साफ़ और सूखा हुआ होना चाहिए। जैसे आपको चम्मच से निकालना है तो वो चम्मच साफ़ और सूखा होना चाहिए, तभी अचार आपका सेफ़ रहेगा। थोड़ा भी अगर नमी लगा तो पूरा अचार आपका ख़राब हो जाएगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा अचार निकालते टाइम भी। जो भी हमने टिप्स बताया उस टिप्स को फॉलो कीजिएगा, आपके अचार कभी नहीं ख़राब होंगे। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना न भूलें। Thank you for watching.